पुनात्मों आप इस काल के जाल से अप्रीचित हो इस कारण से इस मारग को इतना शेरियसली नहीं लेते आप केवल पहले आते हो सुक के उदेसे से के मेरा ये हो जा बेटा हो जा पेटी हो जा कार हो जा कोठी हो जा टोटा दूर हो जा करदा उतर जा छोटा मोटा को सारी रिक कष्ट है वो दूर हो जा ये तो आपको फरी आफ कोस्ट होगा यदि आप सची सरधा से बगती करनी प् फिर कुछ दिनों के बाद आपको यहां इसलिए बुला जाता है हर महने आना है दूर देश के हैं वो चल दूसरे महने एक महने छोड़ करा जाएं दो महने छोड़ करा जाएं आपको इसलिए बुला जाता है कि ताकि आप आप इसको इतना सेरियसली नहीं लेते क्योंकि आप इस मार्क से प्रिचित नहीं हो आपको यहां बुलाया इसलिए जाता है क्योंकि आपको वहां अपने घर से जब चलते हो तो एक हफ़ता पहले आप प्रमात्मा के दरबार में पहुँचने के लिए चिंतित हो जाते हो तो आपकी वो चिंतन भी मालक के पुन में लग जाता है कोई कारिये को आगे पीछे करते हो किसी से छूटी लेते हो गरवालों को मीठा बोलते हो कि मैंने जाना है कहीं यह ना ना कर दे और फिर आप वहां से यहां तक आते हो एक नम्ब एक तो आपको धनी बनाना है राम नाम का भगती का धनी बनाना है प्रमात्मा का विद्धान है क्या बताते हैं प्रमात्मा अपना विद्धान वहाँ पी बता रहे हैं कबीर जी के संत मिलन कुँचा लिए जब सत्गुरु के दरसनार चाब चलते हो अभीमान तजमाया अभीमान किसी परकार का भी आप मभीमान नहीं होना चाहिए ना धन का हो ना पद और पोस्त का हो किसी परकार का नहीं हो जैसे एक रोगी विक्तिव जिसको पता लग गया कि तेरी जान जाने वाली है और वो डॉक्टर के पास जाता है च deals वो कितना बड़ा दिकारी है और कितना पैसे वाला है वहाँ वो अपनी उस पोस्ट और पैसे को नहीं आगे रखता उसका दिखावा नहीं करता अपनी ज्यान बचाना चाहता है डॉक्टर जहां कहता हुए लेट जाता है कपड़े उतारने को कहता है तुरण उतार देता है कोई रिपोर्ट करवाने के लिए संकेत करता है लिख कर देता है तुरण दूठ कर चला जाता है तो पुन्यातमों सच्चे दरबार में जब भगत आवे उसका दिर्ष्टी कोन उसका उदेश से उसका भाव ऐसा होना चाहिए जैसे शेरियस रोगी शेरियस पेसेंट और होस्पीटल में जाता है उसमें कोई नकरा नहीं होता ऐसे जब आप सच्चे दरबार में आओगे आपको कितना पुन मिलेगा कि जहां से आप चले हो यहां तक आने के जितने भी आपके कदम यानि जितने कदम बनते हैं इतने यग के तुल आपको पुन मिलेगा मिलेगा उसको जो यानिस कपट भाव से आता है और निर्बमान होकर आता है जैसे रोगी जाता है उस्पीटल में तो यहां आपको बुलाने का उदिस से यह है नमबर एक तो आप दनी हो जाओगे पुन बढ़ेंगे आपके और जो पैसा आपका खरç होता है यहां किराए पै आने जाने में यह भी आपके पुन में लिख़ा जाएगा आपके धर्म में लिख़ा जाता है यह पुन हो राँ आपका तो जितना भी आप यहां प्रमात्मा की चर्णों माओगे आपका पुन्ड बढ़ेगा फिर आप यहां पर पांच यग होती हैं एक यग है धर्म की यहां बंडारा चला है बगवान का दिनराथ फरी ओफ कोस्ट प्रमात्मा की तरफ से यहां जो आप आते हो दस रुपे पचास रुपे सो रुपे जैसे भी दान पातर में डालते हो उसका फिर सामविक रोप से पंडारा होता है कहीं आशरम का विस्तार होता है कोई पंखा आता है किता यह दरी विछान की मैट लेते हैं लेटरिंग बाथरूम बनाए जाते हैं कमरे बनाए जाते हैं सेड लगाया जाता है तो यह आपके पैसे इसका पुन हुआ और यहां आने वाली दुखी आत्माओं को चेन हुआ अब कितने कैसे संसार से निकल कराते हो आप ट्रेन माते हो जेब का तरे साथ बैठेरे मनमाना किरा के कर जा घर से निकलते हो कोई ठगी है कोई चोर है कोई किस तरह का है ब्यवपार में भी इस तरह की ना जाने कितने निकम में आदमी या ब्यवसाय में अपने कारियम है कितने निकम में टाइप के आदमी आपके साथ खसने को तियार रहते हैं और उपर से फिर आपके ओपर ये इतनी आपदाएं कोई रोगी है किसी को कोई भूत सता रहा है किसी का प्तर रुष्ट है किसी का देवता रुष्ट रहा है और ना जाने कितने रोग कोड आपके लगे वे और वो प्राणी यहां आता है उसको आते ही गरम पाणी मिला है नाने के लिए गरम गरम चाय त्यार मिला है यह अपना बैटरी सी चारद हो जाते है इसकी और फिर बचे बचाए मैट मिलें रजाई मिलें बगवान के बच्चों को और फिर आपको यहां का अमरत ग्यान सुना जाता है रातरी के समय सर्दी का मौसर यह दिसंबर और जनवरी का महिना इसमें ओड के रजाई शाम के समय और बैठ है मालिक का ग्यान सुने प्रमात्मा का परसाद च्छक है और अपना कितनी आत्मा परशन होती है अद्दा दुख तो यहीं बोलेता प्रणी तो यहां पर कौन आता है यहां कोई खाना खाने नहीं आता है यहां को रातरी को सोने के लिए नहीं आता है यहां तो प्रमात्मा के लिए वो प्यारी आत्मा आती है जो प्रमात्मा के अंस है जो पिछले जनमों से उनके चरनों में कही ना कही किसी ना किसी रूप में वो उनके साथ रहे हैं अब वो पार होनी पाया भटक रहे हैं उनको फिर प्रमात्मा अपने बच्चों को इकठा कर रहा है किसी ना किसी मादम से, कोई टीवी से, चैनल से, या किसी पूस्तक से, या किसी मित्तर से, रिष्टेदार से, भाई बहन से, अपना संदेश दजवा करें, को फिर सर्न में ले रहा है। तो ऐसी प्यारी आत्मा जो प्रमात्मा की बच्चे यहां आते हैं और इन के लिए जो सेवा होती है यह धरम यग है